Hello जी, अस्सलाम वालेकुम, welcome to new another episode. मेरा नाम afaq है और आज हम बात करेंगे iPhone SE 2020 में आने वाला फ़ोन और आज हमें 2021 में रहते हुए परचेज़ करना चाहिए या नहीं। मोस्टली अगर पीपल्स को पता होता है, अगर जिनको पता नहीं उनके लिए मैं आपको बता दूं, iPhone SE का मतलब स्पेशल एडिशन है जो कि अपने मिड ईयर्स में आपको लॉन्च करते हुए दिखाई देते हैं। जैसे कि अगर ये अपने फ़ोन सितंबर या अक्टूबर में मोस्टली अपनी सीरीज़ को लॉन्च कर देता है और मिड ईयर के दरमियान में, मतलब साल के एक ऐसा फ़ोन स्पेशल एडिशन लॉन्च कर देता है जो बाकी जितनी भी खसूसियात है उससे ज़्यादा होता है और किसी पुराने फ़ोन में से डिज़ाइन के ट्रिब्यूट कर देता है। ज़रूरी नहीं, लेकिन ये iPhone SE 1 से भी हमें देखने को मिला था, जबकि iPhone 7 सीरीज़ लॉन्च कर दी गई थी। उसके बाद में iPhone 5 की शेप में iPhone 7 के स्पेक्स में देखते हुए हमें एक स्पेशल एडिशन फ़ोन मिला था। एंड अदर देन अब इसकी बात करें SE 2 के बारे में, इसमें भी खासा इसी ही तरह किया गया है। जैसे कि अगर इसके हम डिज़ाइन को देख लेंगे iPhone 8 की तरह है, जो कि iPhone 11 लॉन्च होने के बाद हमें देखने को मिला। ये इसके कुछ इंट्रो था। और इंट्रो के अलावा मैं आपको बताता चलूँ कि अगर आप इस वीडियो में इसके कैमरे के बारे में, परफॉर्मेंस और किन लोगों के लिए होने वाला है और पीटीए की इसकी ड्यूटीज़ क्या होने वाली है, ये किन लोगों के लिए टारगेटेड ऑडियंस फ़ोन है, तो ये तमाम बातें मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए हम इन सब पे बात करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे हम इसके डिज़ाइन की। तो डिज़ाइन लुक एग्जैक्टली iPhone 8 की तरह है, लेकिन ये iPhone 11 के बाद रिलीज़ हुआ है। तो इसका जो बैक का जो मोनोग्राम है वो ऊपर से नीचे मिड में कर दिया गया है, जैसे कि iPhone 11 सीरीज से ऑनवर्ड किया गया है। एक ये चेंज देखने को मिल रहा है, बैक पे ग्लॉस बॉडी है, फ्रंट पे अगेन होम बटन के साथ दे रहा है ये हैप्टिक टच की जो आईडी है इसके साथ, और ऑलमोस्ट बाकी iPhone 8 डिज़ाइन की तरह है। तो चलिए हम इसको बात करते हैं इसके कैमरे की। कैमरे की अगर बात की जाए तो कैमरा में इसमें सिंगल देखने को मिलेगा और बाकी वही बात है जो iPhone 11 के बाद जो रिलीज़ किया गया है। तो इसमें बेनिफिट हमें देखने को ये मिलेगा, इसमें जो कैमरे हैं उसकी परफॉर्मेंस हमें काफ़ी तगड़ी देखने को मिलेगी, जो कि हमें iPhone 11 के बाद देखने को मिले हैं। इसके डिफरेंट पिक्चर्स के मोड्स हमें जो देखने को मिलेंगे पोर्ट्रेट में, और वो तमाम इसमें देखने को मिल जाएंगे। और सबसे इसमें ख़ास बात ये होने वाली है, इसमें जो वीडियो क्वालिटी है 60 फ्रेम पर सेकंड आप रिकॉर्ड कर सकते हो। ये कि बहुत अच्छी और बहुत सुपीरियर क्वालिटी की वीडियो रिकॉर्ड होगी, जो कि हाई डायनेमिक रेट में होने वाली है, यानी कि HDR के कलर्स में होगी ये। तो आपको इतने ज़्यादा स्पेसिफिकेशन के साथ ये छोटा सा हैंडी फ़ोन में आपको मिलेगा। ये बहुत ही एक्सट्रीमिस्ट मैं इसको कहूँगा कैमरे की परफॉर्मेंस है, वो भी इस रेंज में और इस तरह के स्पेशल एडिशन में।
और फिर हम इस बात करेंगे इसकी परफॉर्मेंस की। परफॉर्मेंस में हमें ए थर्टीन बायोनिक चिपसेट देखने को मिलता है, जिसका मतलब ये है अकॉर्डिंगली मैं कोट करूंगा iPhone की ही बात को। iPhone का कहना यह है कि iPhone 11 प्रो का दिमाग उठा के अगर हमने iPhone 8 में डाल दिया है तो ये गलत नहीं होगा, क्योंकि हमें इसका जो चिपसेट है ए थर्टीन बायोनिक मिलता है, जो कि हाई परफॉर्मेंस के लिए यूज़ किया जाता है। ये आप मोस्टली आप ऑगमेंटेड रियलिटी, ए आर और बाकी गेमिंग जितनी भी है, पबजी ले लो इसको, कॉल ऑफ ड्यूटी ले लें, जितनी बड़ी गेम है आप इजीली स्मूथली प्ले कर सकते हैं, जैसे कि iPhone 11 प्रो में आप करते हैं। अदर देन अगर आप बात कर लीजिए इसमें जैसे कि वीडियोग्राफी के लिए बहुत ही हाई आपको प्रोसेसर वाले फ़ोन्स देखने को मिलते हैं, जिसमें आप अच्छी एडिटिंग कर सकते हैं। ये उन लोगों के लिए भी अच्छा होने वाला है जैसे कि एडोब प्रीमियर रश यूज़ करते हैं कुछ लोग, और उसके बाद अगर आप इसमें आई मूवी का यूज़ करना चाह रहे हैं तो उसमें परफॉर्मेंस बहुत अच्छी देखने को मिलेगी। बाकी ये है कि यूजेज में आपको मिलती रहती है, लेकिन परफॉर्मेंस में ये आपको काफ़ी अच्छी स्मूथ आपको प्लेबैक दी जाए। और अगर इसकी बात की जाए इंटरनेशनल मार्केट प्राइस की, थ्री नाइन्टी नाइन डॉलर्स की प्राइस में यूएस में इसके रिलीज़ किया गया है, जो कि चार सौ डॉलर है। और अगर पाकिस्तानी करंट मार्केट में देखा जाए इसे सेवेंटी टू एटी थाउजेंड में अगर हमें नॉन पीटीए देखने को मिल जाएगा। अगर आप इसको पीटीए की फ़ीस से रजिस्टर करवाना चाहते हैं तो बाईस हज़ार पाँच सौ समथिंग इसकी कुछ वैल्यूज़ है। इसके अंदर आपको ये पीटीए का डिवाइस भी रजिस्टर हो जाएगा, जो कि बहुत ही कम टैक्स है। अगर इससे अदर देन बात की जाए iPhone टेन से ऑनवर्ड जितने भी iPhone हैं, अभी इसकी चालीस हज़ार पाँच सौ समथिंग उसकी कोई ड्यूटी है, तो काफ़ी ज़्यादा ड्यूटी है ये। और अदर देन हम इसकी बात करते हैं एस की, उन्होंने वही अगर परफॉर्मेंस चिपसेट वाला है, बाकी फीचर मोस्टली बहुत ही ज़्यादा वही वाले हैं, तो हमें बाईस हज़ार के टैक्स में देखने को मिल रहा है, तो बहुत ही ये कम है। तो कम नहीं लेकिन ये भी ज़्यादा है, लेकिन जस्टिफाई है, आप इसको कंसिडर कर सकते हो।